डार्क नेटफ्लिस की हिस्ट्री का सबसे बड़ा और बेस्ट शो है दुनिया की नेमबर वन सीरीज, सबसे पड़ी माइंड बेंडिनिंग सेरीज यहाँ फिर साइंस विक्षन के दुनिया में एक शाफकार इसमें से कुछ भी कहना चाहो आप डार्क को कह सकते क्योंकि डार्क हर एक टाइटल पर पूरा उतरहेगा सीजन डू को जिस पॉइंट पे एंड किया गया था वो मुझे काफी तर्की लग रहा था मेरा यह क्याल था कि एक नई डूनिया को कॉंसर्ट कर देना यह बिल्कुल भी समझदारी वाली बात नहीं है लेकिन पर जिस तरह मैंने सीजन 3 देखा तो मेरे डाउट क्लियर हो गए और मुझे एक बात का अंदाज हो तो अच्छे तरीके से हो गया कि जो हमें सीजन 3 में देखने को मिला उसके प्लैनिंग राइटर्स ने मेकर्स ने पहले से की हुए थी शुरू से सीजन 1 से पहले से की हुए थी इसकी सिंपल मिसाल में आपको ऐसे देता हूँ कि जो जो इ सीजन में देखने को मिले हैं वो पहले से इस्टैबलिश कर दिया गये थे तो इसका तो यह मतलब निकलता है सिंपल कि जो राइटिंग और डिरेक्शन है वो बहुत जबरदस्त है लेकिर उसके बाद एक और क्या इसकी एक्टिंग भी बैसी ही है या नहीं तो इसका जबा अपनिंग इंट्रो जिसमें डबल डबल चीज से चाल रहा है वो फाहिद इंट्रो जो मैं आज तक स्किप नहीं किया और मुझे बहुत ज़्यादा पसंदा यह गुटबाय सौंग के एक बात ही है कि यह सूट बहुत करता है जासे टीवी सीज पर दूसरी बात ही है कि मु देखने को मिले लेकिन इस सीजन फारिया है वो एमोशनल मोमेंट्स रोलड़ूस्ट है चोटे मोटे मोचार में देखने को मिलेंंगे सीजन द्री लेकिन पर इसका तो पोर पूरा पोरा एक इमोशनल बिग वेंग है उसमें बगत ज्यादा से दिखाए गए है और अगर आ आपको connect कर सकती है emotionally characters के साथ मैं spoil निग कर रहा है किसके साथ लेकिन आपको literally feel होगा कि ये character क्या feel कर रहा है और अगर मुझे कभी भी मुझे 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 मिलेगा ना time में पीछे जाने का तो मैं उस time पर जाओंगे जब मैंने first time dark को discover किया था जो satisfaction थी ना पहली बार dark देखने के पाद जो फुशी मिली थी वो express नहीं की जा सकती वो explain नहीं की जा सकती एक और बात जो मैं add करना चाओंगे वो यह है कि dark Netflix की history का सबसे बड़ा और best show है मेरे opinion में हाँ मुझे पता कि और shows भी हैं जैसे stranger things यह breaking bad यहां पर money eyes लेकिन यार एक पात है कि अगर आप entertainment level में compare करो के ना तो dark आपको सबसे ज़्यादा entertainment प्रोवाइड करता है इन दोनों की list पर इवन के मेरे खुद के दोस्त के साथ भी a scene था वो stranger things देखता था उसने मुझे recommend किया मैंने देखा मैंने का अच्छा है ति मैंने उससे recommend किया कि तू dark देख उस लेकिन एक बात जो आपको माननी पड़ेगी वो यह है कि यह show extremely underrated show है और यह ज्यादा popularity डिजर्व करता है लेकिन पता नहीं क्यों Netflix भी इसके साथ को न्यूसी करता है मतलब आप खुदी द्युक्ष मनी हाइस्ट और stranger things को बकाईदा events देता है हम मुझे पता कि यह end हो गया यही इसका conclusion था अब क्या करें भई हर अच्छी चीज को होना आता है तो इसी तरह डार्क भी हतम हो गया वीडियो एंड करने से पहले मैं आपको यह चीज़े बता रहता हूं कि भाई मैं इसकी spoiler talk video बील आने वाला हूं जिसमें हम spoilers discuss करेंगे कि क्या मतलब है क्या मतलब है क्या मतलब है क्या मतलब था तो उसके लिए make sure to subscribe तो उसके लिए make sure कि आप मेरे चनल को subscribe कर लो और उसका बेल आइकोन भी दबा दो ता कि आपको वीडियो का notification जरूर मिलें तो यह था मेरा diet के season 3 का spoiler free review आपको यह सीजन कैसा लगा यह मुझे आपको यहां पर मिल रहा डिस्क्रेप्शन में भी मिलजेगा मैं आपसे मुझे वीडियो में तब ते के लिए अपना बहुत सा खार रहना पाकिस्तान जिन्दाबाद